टॉप न्यूज में आप मेरे यहने की देव के साथ, आईए देश-दुनिया की खास कबरों पर एक नज़र डाले महाराश्ट्र में सरकार गठर को लेकर शिवसेना और पीजेपी के रिष्टों में आई दरार अब दिल्ली तक पहुँच गई है सोंवार को मोधी सरकार में शिवसेना के कोटे से मंत्री अर्विन सावंत ने पद से इस्तीफा देने का एलान कर दिया सावंत ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी शिवसेना के इस नए दाओं को महराश्टर में NCP के साथ मिलकर सरकार बनाने के कदम के तौर पर भी दिखा जा रहा है बता दें कि NCP ने महराश्टर में गठबंदन से पहले शिवसेना के सामने NDA से अलग होने की शर्त रखी है अब सवाल ये है कि केंद्र में मोदी की टीम से अलग होने के बाद क्या शिवसेना NDA से भी ब्रेक अप का एलान करेगी मोदी सरकार से अर्विन सावंत के इस्तीफी के बाद शिवसेना ने कहा है कि बीजेपी के साथ उसके रिष्टे अब केवल आपचारिकता मात रहे है उसको अब का शिया ने सप्रकार नहीं बना सकते हमें मैंडिक नहीं और कि अँगे हमारे साथ आने को तयार नहीं इसले हम भॉमत नहीं जुटा पार है इसले हम आपोजिश्यन में बैठेंगे यह उनका अहंकार है महाराष्ट्रा की जन्ता के प्रति उनका एक तरह से अपमान है देखे भार्ति जन्ता पार्टी यह कहिती कि हम अपोजिशन में बैठेंगे सत्ता नहीं बनाएंगे लेकिन किसी भी हालत में अपोजिशन में बैठने को तयार है लेकिन जो बातता ही हुई तो जो अग्रिमेंट हुआ था 50-50 फॉर्मूला वाला आड़ाई आड़ाई साल के मुख्यपंत्री पत बाटने के लिए ओ देने को तयार है आप उससे समझ सकत है किसके दिमाख में क्या था पहले भी और आज भी अगर दोनों ने जो अग्रिमेंट किया था तो बातता ही हुई ती उसको अपर अमल करता तो महाराष्ट्र में आज की जो स्थिती है वो निर्मान नहीं हो लेकिन किसी भी हालत में शीव सेना को मुख्यमंत्री पत नहीं देंगे फिप्टी-फिप्टी वाला फर्मूला के उपर काम नहीं करेंगे चाहे हमको विपक्समेव इतना पड़े इस हंकार को महाराष्ट्र की जनता का मैं अपमान मानता हुई इधर NCP के चीफ शरत पवार ने एलान किया है कि कॉंग्रिस के साथ बाचीर के बाद ही वो शिवसेना के साथ सरकार बनाने पर कोई फैसला लेंगे पवार के इस रुख ने महाराष्ट्र का सियासी सिस्पेंस बढ़ा दिया है सुनिए NCP के नेता नवाब मलिक ने क्या बताया निश्चित रूप से राजजपाल जी की भूमिका की तरफ हम नजर बनाये हुए हैं राजजपाल महादे अगर सिवसेना को आमंतरित करते हैं तो हम सोचेंगे के हमें क्या करना है अभी तक सिवसेना के तरफ से कोई भी प्रस्ताव राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी को प्राप नहीं हुआ है हम निर्णे लेते समय कॉंग्रेस और राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी एक साथ निर्णे लेगी जैसा के पवार साहब ने एलान किया था 12 तारीक को हमारे विदायकों की हमने बेठक बुलाई है उसमें विदायकों के साथ चर्चा होगी उसके बाद हम कोई अंतिम नेने लेंगे अगर सिवसेना चाहती है कि वे राष्टवादी कॉंग्रेस और कॉंग्रेस का समर्थन चाहते हैं तो सबसे पहले सिवसेना को एलान करना पड़ेगा कि उनका भारती जंता पार्टी से नाता टूड गया एंडिये से बाहर निकलें केंदर के मंत्री मंडल से इस्तिफा दें कोई प्रस्ताव हम लोगों तक लाएं उसके बाद चर्चा होगी कि कॉमन मिनिमम प्रोग्राम क्या होगा किन कारिकरमों के तहट सरकार आगे चलेगी और सारी विंदूओं पे चर्चा करने के बाद कोई अंतिम निर्णे हो सकता है लेकिन अभी तक सिवसेना की तरफ से किसी भी प्रकार का प्रस्ताव नहीं आया है और सिवसेना ने अभी तक अपना नाता नहीं तोड़ा है नाता थोड़ेंगे प्रस्ताव आएगा तो निश्चित रूप से पार्टी उस पे विचार करेगी और वारा तरीक के विधायकों की बेटक के बाद ही हमारा अंतिम निर्णे है सुप्रीम कोर्ट के एतिहासिक फैसले के बाद अयोधिया में राम मंदिर का निर्माण का रास्ता साफ हो गया है माना जा रहा है कि अगले साल 2 अपरेल को भगवान राम के जन दिन राम नवमी के दिन एक विशेश कारे क्रम में भव्य राम मंदिर का का निर्माण शुरू हो सकता है। इस मावले से जुड़े लोगों ने बताया कि राम मंद CRIST के निर्माण के लिए timeline supreme court के 9 november के आदेश के मुताबिक ही है। इस आदेश में court ने केंद्र सरकार को 3 महीने के अंदर Mंदिर निर्माण के लिए एक ट्रस्ट बनाने का आदेश दिया था ये अभी तक स्पष्ट नहीं है कि राम मंदिर का शेलन्यास होगा या नहीं क्यूंकि साल 1989 में राम मंदिर का शेलन्यास हो जुका है सरकारी सूत्रों ने बताया कि मंदिर बनाने में दो से तीन साल का समय लग सकता है सूत्रों ने ये भी बताया कि उत्रप्रदेश के मुख्य मंत्री कारयाले ने आयोध्या के जिलादिकारी से पांच एकर जमीन के लिए तीन से चार वैकलपिक स्थानों की पहचान करने के लिए कहा है एहम लोकेशन वाला भूखंड सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को मस्जद बनाने के लिए दिया जाएगा तेज गेनबाज दीपक चाहर ने नागपुर के VCA स्टेडियम में इतिहास रच दिया उन्होंने बांगलादेश के खिलाफ T20 सीरीज के आखरी और निरनायक मुकाबले में सिर्फ सात रन देकर छे विकट जटके ये उनके करियर ही नहीं बलकि T20 इंटरनाशनल क्रिकेट की सर्वस्टेश्ट बोलिंग है फाइनल मैच में भारत ने बांगलादेश को 30 रनों से हरा कर सीरीज पर 2-1 से कबजा कर लिया है भारत ने निर्धारित 20 ओवर में 5 विकट के नुकसान पर 174 रन बनाये थे जिसके जवाब में बांगलादेश की पूरी टीम 19.2 ओवर में 144 रनों पर धेर हो गई मैन ओफ दे मैच चुने कई चाहर इस वर्ष हैट्रिक लगाने वाले तीसरे भारतिये गेंदबाज रहे 2019 में सबसे पहले मुहमद शमी ने ये कारनामा वंडे में किया था जबकि जस्परीद बुम्रा ने टेस्ट में हैट्रिक ली थी और अब चाहर ने T20 इंटरनाशनल में इस कारनामे को दोहराया है फिल्म 83 में रणवीर सिंग दिगज भारतिये क्रिकेटर कपिल देव का करदार निभाते दिखेंगे इसके लिए उन्होंने न सिर्फ लुक्स को लेकर बरकी कपिल जैसे शॉट्स लगाने के लिए भी जमकर मेहनत की है इस मेहनत का नतीजा रणवीर के नटराज शॉट के फोटो में देखा जा सकता है जिसमें वो कपिल देव के इस फेमस पोज को परफेक्ट तरीके से करते दिख रहे हैं आपको बता दें कि ये शॉट कपिल ने उस दौरान डगाया था जब 1983 में हुए वर्ल्ड कप में भारती क्रिकेट टीम ने जिंबावे का सामना किया था इस सेमेफैनल मैच में कपिल ने 175 रन की नाबाद पारी खेली थी ऐसे और खबरों के लिए भारत चाइम्स के फेस्बुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें